तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का जो बुक है उसके जितने भी चैप्टर हैं, ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के बुक में जितने भी चैप्टर हैं उन सभी चैप्टर और उनके writers ka naam yaad rakhne ka trick आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं। देखिए ये जो trick है ना, हो सकता है कि आप लोगों को स्टार्टिंग में थोड़ा वियर्ड मतलब लगे, मतलब आप लोगों को लगे कि ये कैसा ही trick है, लेकिन हाँ बहुत ही ज़बरदस्त trick है। एक तो आप लोग सबसे पहली बात ये समझ लीजिए कि उर्दू लैंग्वेज में, उर्दू भाषा में trick बनाना काफ़ी टफ काम होता है, ठीक है ना, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट होते हैं वो उर्दू भाषा को उतने अच्छे तरीके से नहीं जान रहे होते हैं जितने हिंदी को, ठीक है ना। और उर्दू का जो लफ्ज़ होता है वो भी काफ़ी टफ दिखाई देता है, तो इस हिसाब से उर्दू लैंग्वेज में trick बनाना काफ़ी मुश्किल काम होता है। लेकिन फिर भी आप लोगों का कमेंट आ रहा था कि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के जितने भी चैप्टर है उर्दू में वो सारे चैप्टर और उनके writer ka naam yaad rakhne ka trick बता दीजिए। तो फाइनली आप लोगों के कमेंट के बेस पर ये मैं trick आज के इस वीडियो में लेकर आई हूँ। आप लोगों के जो ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का बुक है उसमें टोटल चालीस चैप्टर है, ग्यारह चैप्टर हिस्सा नस्र में है। तो देखिए यहाँ पर trick मैं लिख दी हूँ बोर्ड पर, ये दो लाइन का कहानी है और इस दो लाइन के कहानी से आप ग्यारह चैप्टर और उसके writer ka naam आसानी से याद कर सकते हैं। मात्र दो लाइन की कहानी और ग्यारह चैप्टर और उसके writer ka naam याद आसानी से हो जाएगा, सोचिए। और फिर यहाँ पर हिस्सा शायरी में टोटल उनतीस चैप्टर है, तो हिस्सा शायरी के लिए यहाँ पर trick है, जो कि ये जो कहानी है ना ये साढ़े तीन लाइन की कहानी है। सोचिए साढ़े तीन लाइन की कहानी से आप उनतीस चैप्टर और उसके writer ka naam आसानी से याद कर सकते हैं। तो लगा ना ये ज़बरदस्त trick, इतना ज़बरदस्त trick है ना कि इससे आसान trick आप लोग को यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा। जी हाँ, कहीं नहीं मिलेगा, पूरा यूट्यूब खंगाल डालिए, ऐसा trick आप लोगों को नहीं मिलने वाला है। इससे आसान trick हो ही नहीं सकता है। ये कहानी आप लोगों को याद करना है और आसानी से आप लोग चालीस चैप्टर और उसके writer ka naam याद रख सकते हैं, बस, ठीक है ना। अब देखिए मैं trick आप लोगों को पढ़कर बताती हूँ कि नज़ीर की कहानी फ़रहत ने सुनाई, नज़ीर की कहानी फ़रहत ने सुनाई, ख्वाजा भी मिट्टी लाई तहकीक करके सुलेमान ने बताई, कमाल हिजरत का मन बाग बाग हो जाए, इंशाइया क्या है वजीर आगा ने बताई, तोबा सआदत प्रॉमिस करके बानो ने इब्राहिम से रिज़्क पाई, आज़ादी के खातिर भूले हुए गीत की याद शफ़ी ने दिलाई। ये दो लाइन का कहानी है। हो सकता है कि आप लोग, मैं पहले ही बोल दे रही हूँ स्टार्टिंग में जब मैं पढ़ी होंगी तो आप लोग को अच्छा नहीं लगा हो, लेकिन देखिए इस दो लाइन की कहानी में कहाँ कहाँ चैप्टर और writer ka naam छुपा हुआ है ये मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, तब आप लोग कहेंगे कि वाकई में ये ज़बरदस्त trick है। नज़ीर की कहानी, नज़ीर की कहानी, इसे याद रखिएगा, चैप्टर का नाम है नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। तो नज़ीर की कहानी से याद आ जाएगा चैप्टर का नाम क्या, नज़ीर की कहानी। और इस चैप्टर के writer कौन है, तो देखिए बगल ही में क्या है, फ़रहत, यानी कि फ़रहतुल्लाह बेग। फ़रहत से क्या याद आ जाना चाहिए, तो फ़रहतुल्लाह बेग याद आ जाना चाहिए। तो देखिए नज़ीर अहमद की कहानी के चैप्टर के जो writer है वो है फ़रहतुल्लाह बेग। आसानी से हो गया ना, नज़ीर की कहानी फ़रहत ने सुनाई। अब आगे बढ़ते हैं, ख्वाजा बी से आप लोगों को याद रखना है क्या, ख्वाजा हसन निज़ामी कौन से चैप्टर के writer है? तो मिट्टी से याद रखिएगा मिट्टी का तेल, यानी कि मिट्टी का तेल नाम का आप लोगों का चैप्टर है, दूसरा चैप्टर, और उसके writer कौन है? ख्वाजा हसन निज़ामी। तो ख्वाजा भी से ख्वाजा हसन ख्वाजा हसन निज़ामी याद आ जाएगा और मिट्टी से मिट्टी का तेल याद आ जाएगा कि मिट्टी के तेल के writer है ख्वाजा हसन निज़ामी। तो नज़ीर की कहानी फ़रहत ने सुनाई, ख्वाजा भी मिट्टी लाई, तहकीक करके सुलेमान ने बताई। अब तहकीक से आप लोगों को याद आ जाना चाहिए, चैप्टर का नाम है बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक। तो बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक, लास्ट में क्या है? तहकीक। तो तहकीक से चैप्टर का नाम याद आ जाएगा कि बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक चैप्टर का नाम है। और उसके writer कौन है? तो देखिए यहाँ पर सुलेमान लिखा है ना, यानी कि सुलेमान से याद आना याद आ जाना चाहिए सैयद सुलेमान नदवी, यानी कि बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक चैप्टर के writer जो है मुसन्निफ़, वो कौन है? सैयद सुलेमान नदवी। आगे बढ़ते हैं, कमाल हिजरत का मन बाग बाग हो जाए, तो कमाल से याद रखना है जमाल, अहमद जमाल पाशा, और हिजरत चैप्टर का तो नाम ही है, यानी कि हिजरत चैप्टर के writer जो है ना वो अहमद जमाल पाशा है, ठीक है। उसके बाद से कमाल हिजरत का मन बाग बाग हो जाए, तो मन से याद रखिएगा मीर अमन। मन से क्या याद रखना है? मीर अमन। मीर अमन दहलवी जो है ना वो बाग बहार नाम के चैप्टर के writer है। तो देखिए बाग बाग से बाग बहार याद आ जाएगा और मन से मीर अमन याद आ जाएगा, यानी कि बाग बहार नाम के चैप्टर के writer मीर अमन दहलवी हो गए। उसी तरह इंशाइया क्या है, ये चैप्टर का नाम ही है। इंशाइया क्या है, ये आप लोगों के चैप्टर का नाम है, ठीक है ना। और इस चैप्टर के जो writer है वो है वज़ीर आगा। तो देखिए वज़ीर आगा खुद लिखा हुआ है। इंशाइया क्या है, वज़ीर आगा ने बताई, यानी कि इंशाइया क्या है चैप्टर के writer कौन हो गए, वज़ीर आगा हो गए। कितना आसान trick है। उसके बाद से है तोबा से याद रखिएगा टोबा टेक सिंह। तोबा से याद आ जाएगा, चैप्टर का नाम क्या है, टोबा टेक सिंह। और सआदत से याद रखना है सआदत हसन मंटू, यानी कि टोबा टेक सिंह नाम के चैप्टर के writer जो है ना, लेखक मुसन्निफ, वो है सआदत हसन मंटू, ठीक है। उसी तरह देखिए प्रॉमिस, प्रॉमिस नाम का चैप्टर ही है और इस प्रॉमिस नाम के चैप्टर के जो writer हैं वो है जिलानी बानो। तो देखिए बानो से याद आ जाएगा जिलानी बानो। तोबा सआदत प्रॉमिस करके बानो ने इब्राहिम से रिस्क पाई, तो प्रॉमिस से प्रॉमिस नाम का चैप्टर और बानो से जिलानी बानो, बानो जिलानी बानो जो है ना वो writer है प्रॉमिस नाम के चैप्टर के। उसी तरह इब्राहिम से याद रखना है इब्राहिम सक्का, इब्राहिम से इब्राहिम सक्का नाम का चैप्टर है और उसके जो writer हैं वो कौन है, रिज्क से याद रखना है क्या, रज़ाक, रिज्क से रज़ाक, यानी कि सलाम बिन रज़ाक इब्राहिम सक्का नाम के चैप्टर के writer हैं। तो इब्राहिम सक्का चैप्टर हो गया, रिज्क से रज़ाक यानी कि सलाम बिन रज़ाक writer हो गए, ठीक है ना। उसी तरह आज़ादी से आप लोगों को याद रखना है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, क्योंकि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के लास्ट में आज़ाद आ रहा है ना, आज़ादी टाइप का, तो आज़ादी से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कौन से चैप्टर के writer है, तो देखिए आगे लिख, क्या लिखा हुआ है, आज़ादी के खातिर। खातिर से आप लोगों को याद रखना है गुबार खातिर, यानी कि गुबार खातिर जो चैप्टर है ना उसके writer है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। तो आज़ादी से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और किस चैप्टर के writer है, तो खातिर से गुबार खातिर। गुबार खातिर चैप्टर का नाम है जिसमें टोटल चौबीस खतूत है, जिसमें से आप लोगों को तीन खतूत पढ़ना है आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के urdu के बुक में, ठीक है ना।
तो ये हो गया खातिर से गुबार खातिर। आगे बढ़िए, भूले हुए गीत। भूले हुए गीत से आप लोग को याद रखना है भूले बिसरे गीत। चैप्टर का नाम क्या है? भूले बिसरे गीत। तो भूले हुए गीत से याद आ जाएगा कि हाँ चैप्टर का नाम क्या है, भूले बिसरे गीत, और उसके writer कौन है? शफ़ी जावेद। तो ये हो गया भूले हुए गीत के writer शफ़ी जावेद, शफ़ी से शफ़ी जावेद। तो देख सकते हैं टोटल ग्यारह चैप्टर और उसके writer ka naam किस तरह ये दो लाइन के कहानी में छुपा हुआ है। बस ये दो लाइन का कहानी याद कीजिए और ग्यारह चैप्टर और उसके writer ka naam आप यूँ चुटकियों में बता सकते हैं। अब बताइए, अब आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को ये trick ज़बरदस्त लगा कि नहीं। अब इससे आसान आप लोग trick यूट्यूब पर ढूंढ कर दिखा दीजिए, मैं मान जाऊंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हिस्सा शायरी में जो टोटल उनतीस चैप्टर है, तो उनतीस चैप्टर और उसके writer ka naam yaad rakhne ka जो trick है वो यहाँ पर लिख दी हूँ, यानी कि ये साढ़े तीन लाइन की कहानी है और इसी साढ़े तीन लाइन की कहानी में उनतीस चैप्टर और उसके writer यानी कि लेखक का नाम छुपा हुआ है। मैं सबसे पहले इस कहानी को पढ़कर बता रही हूँ। देखिए, कमाल का मुतशायर सफ़र में गुफ्तगू करते हुए जनाब अली से मिला। अमीक के खेत में इलाहाबादी का बर्क गिरा। हम नहीं जानते कि ये जो दो तारीखें हैं वह वाहिद है या जमा, क्योंकि अरशद की मौत का गम अता काकवी पर पड़ा। मेरे आने से चमन में गजब का फसाना बना। एहसान से यूनिवर्सिटी, क्वारंटीन से सीख और नारायण से इनकलाब मिला। मिजाज खुश करने के लिए आदमी तो आवारा बन पड़ा, लेकिन जोश में आकर उसे आखिर में शिकस्त ही मिला। शिकस्त का मतलब होता है हार, यानी कि जोश में आकर उसे हार ही मिला, हार ही गया। और रोज़गार का सौदा करने के लिए हिंदू मुसलमान का साथी बनकर लुधियाना के लिए निकल पड़ा। तो ये साढ़े तीन लाइन की कहानी है। अब चलिए समझते हैं कि इस साढ़े तीन लाइन की कहानी में कहाँ कहाँ chapter और writer ka naam छुपा हुआ है। और वैसे अगर आप लोगों को ये trick समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिख कर बताएं और वीडियो को लाइक करके जाहिर कर दे कि हाँ आप लोगों को समझ में आया है। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक करके बता दे कि हाँ समझ में आ गया, लाइक कर दिए। और कमेंट में लिख कर भी बताइएगा और शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। समझिए यहाँ पर इस कहानी में स्टार्टिंग में क्या है, कमाल। कमाल से याद रखना है ज़फ़र कमाली, writer ka naam है ज़फ़र कमाली। और कौन से चैप्टर के ये writer है, तो देखिए आगे लिखा हुआ है ना मुतशायर, यानी कि मुतशायर चैप्टर का नाम ही है, यानी कि मुतशायर चैप्टर के जो writer है वो है ज़फ़र कमाली। उसी तरह आगे लिखा हुआ है सफ़र में गुफ्तगू करते हुए जनाब अली से मिला, तो सफ़र से चैप्टर का नाम याद आ जाएगा मेरा सफ़र, और गुफ्तगू से याद आ जाएगा गुफ्तगू नाम का तो चैप्टर ही है, तो सफ़र से मेरा सफ़र और गुफ्तगू, ये दोनों चैप्टर जो है ना, ये दोनों चैप्टर के writer हैं अली सरदार जाफरी। तो जनाब अली से याद रखना है अली सरदार जाफरी, यानी कि मेरा सफ़र और गुफ्तगू, इन दोनों चैप्टर के जो writer हैं वो है अली सरदार जाफरी, ठीक है ना। तो कमाल का मुतशायर सफ़र में गुफ्तगू करते हुए जनाब अली से मिला, ठीक है। अब आगे बढ़िए, आगे है अमीक के खेत में इलाहाबादी का बर्क गिरा। तो अमीक से याद रखिएगा, अमीक हनफी writer ka naam है और इनके द्वारा लिखा गया कौन सा चैप्टर है, तो खेत से याद रखना है खेती, यानी कि खेती नाम का नज्म है, कविता है, और उस चैप्टर के, उस कविता के जो writer है लिखने वाले वो है अमीक हनफी। तो अमीक से अमीक हनफी और खेत से खेती, खेती चैप्टर के writer अमीक हनफी। उसके बाद से इलाहाबादी का बर्क गिरा, इलाहाबाद से याद रखना है क्या, अकबर इलाहाबादी। इलाहाबादी से तुरंत याद आ जाएगा, अच्छा अकबर इलाहाबादी, ठीक है। तो अकबर इलाहाबादी writer है, लेखक है, कौन से चैप्टर का, तो देखिए आगे लिखा गया है ना बर्क, बर्क का मतलब होता है बिजली, ठीक है ना। बर्क से याद रखना है आप लोगों को, चैप्टर का नाम है बर्क कलीसा, यानी कि कलीसा की बिजली, चर्च की बिजली। किसको कहे हैं, याद आ रहा है, अकबर इलाहाबादी चर्च की बिजली मिस नाम की लड़की को कह रहे थे, जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती है, तो उसी पर ये नज्म लिखे रहते हैं बर्क कलीसा। तो बर्क कलीसा नज्म यानी कि कविता के writer हो गए अकबर इलाहाबादी, ठीक है। उसके बाद से है हम नहीं जानते कि ये जो दो तारीखें हैं, तो हम नहीं जानते से याद रखिएगा चैप्टर का नाम ही है हम नहीं जानते, चैप्टर का नाम क्या है, हम नहीं जानते, और उसके writer कौन है, तो देखिए ये जो लिखा है ना, ये जो से याद रखना है, writer ka naam है यूजीनो मोन्ताले। हम नहीं जानते नाम के चैप्टर के writer कौन हो गए, ये जो से येजीनो मोन्ताले, योजीनो मोन्ताले, ये जो से योजीनो मोन्ताले, ठीक है ना। तो हम नहीं जानते नाम के चैप्टर के writer यूजीनो मोन्ताले हो गए। उसके बाद से है दो तारीखें, दो तारीखें चैप्टर का नाम ही है, क्या है, हम नहीं जानते कि ये जो दो तारीखें हैं यह वाहिद है या जमा, यानी कि दो तारीखें चैप्टर का नाम है और इस चैप्टर के writer जो है ना वाहिद से याद रखिएगा वाहिद नज़ीर, वाहिद नज़ीर writer हैं, लेखक है दो तारीखें नाम के चैप्टर के, जो कि आप लोग के बुक में है, ठीक है ना। तो ये क्लियर हो गया। क्योंकि अरशद की मौत का गम अता काकवी पर पड़ा। देखिए अरशद की मौत का गम, इससे आप लोगों को याद रखना है, चैप्टर का नाम है क्या, अता काकवी। ये डायरेक्ट ये writer ka naam दिख रहा है कि अता काकवी जो है ना ये writer है किस चैप्टर के, तो गम अरशद, अरशद की मौत का गम, यानी कि इससे आप लोगों को याद आ जाएगा कि चैप्टर का जो नाम है वो है गम अरशद, गम अरशद नाम का चैप्टर है और उसके लेखक यानी कि writer कौन हो गए, तो अता काकवी, डायरेक्ट लिखा हुआ ही है, इसमें दिमाग लगाना है ही नहीं। गम अरशद नाम के चैप्टर के writer कौन हो गए, तो अता काकवी हो गए, ठीक है ना। उसके बाद से है मेरे आने से चमन में गजब का फसाना बना। तो मेरे आने से, मेरे आने से याद रखिएगा writer ka naam है मीर अनीस, मेरे आने से याद रखना है मीर अनीस। और किस चैप्टर के writer हैं, तो यारब चमने नज़म को गुलजार इरम कर, ठीक है ना, यारब चमने नज़म को गुलजार इरम कर, यानी कि उसमें चमन आ रहा है ना, यारब चमने नज़म को, यानी कि चमन आ रहा है ना, चमन से याद आ जाना चाहिए कि चैप्टर का नाम क्या है, यारब चमने नज़म को गुलजार इरम कर। उसका writer मेरे आने से यानी कि मीर अनीस है, ठीक है। गजब से याद रखना है रजब, यानी कि मिर्ज़ा रजब अली बेग सुरूर, ठीक है। मिर्ज़ा रजब अली जो है ना वो writer हैं किस चैप्टर के, तो फसाना से याद रखना है writer का चैप्टर का नाम क्या है, फसाना अजायब, फसाना से फसाना अजायब चैप्टर का नाम है और उसके writer गजब से रजब यानी कि मिर्ज़ा रजब अली, ठीक है।
उसी तरह देखिए एहसान से यूनिवर्सिटी, तो एहसान से एहसान दानिश writer ka naam है, और यूनिवर्सिटी से याद रखिएगा चैप्टर का नाम है मैं यूनिवर्सिटी में, यानी कि मैं यूनिवर्सिटी में इस चैप्टर के जो writer है वो हो जाएंगे एहसान दानिश, ठीक है ना। तो एहसान से यूनिवर्सिटी और क्वारं-, क्वारंटीन से सीख, तो देखिए क्वारंटीन से याद रखिएगा चैप्टर का नाम ही है क्वारंटीन, और इस चैप्टर के writer तो सिख से याद रखिएगा सिंह, यानी कि राजेंद्र सिंह बेदी, सिख से सिंह, यानी कि राजेंद्र सिंह बेदी जो है ना ये क्वारंटीन नाम के चैप्टर के writer हैं, ठीक है। क्वारंटीन इस अफसाने में एक वबा का जिक्र है, महामारी, प्लेग नामक महामारी, तो उसी की कहानी बताई गई है। तो क्वारंटीन नाम के चैप्टर के writer राजेंद्र सिंह बेदी हो गए। आगे बढ़ते हैं, ये हो गया एहसान से यूनिवर्सिटी, क्वारंटीन से सिख और नारायण से इनकलाब मिला। देखिए इनकलाब से चैप्टर का नाम कामिल इनकलाब याद रखना है, तो इनकलाब से कामिल इनकलाब याद आ जाएगा। कामिल इनकलाब का मतलब होता है संपूर्ण क्रांति, और संपूर्ण क्रांति किसके द्वारा किया गया था, तो जयप्रकाश नारायण के द्वारा किया गया था। तो देखिए नारायण से इनकलाब, नारायण से क्या याद रखना है, जयप्रकाश नारायण। तो इनकलाब, कामिल इनकलाब नाम के चैप्टर के writer कौन हो गए, जयप्रकाश नारायण, ठीक है ना। उसी तरह आगे देखिए, मिजाज खुश करने के लिए आदमी तो आवारा बन पड़ा। मिजाज से याद रखना है writer ka naam, लेखक का नाम है मिजाज लखनवी। मिजाज से याद रखना है writer ka naam क्या है, मिजाज लखनवी। और जिस चैप्टर के ये writer हैं उस चैप्टर का नाम है आवारा। तो देखिए आ-, आवारा डायरेक्ट लिखा हुआ दिख रहा है। मिजाज खुश करने के लिए आदमी तो आवारा बन पड़ा, तो आवारा से चैप्टर का नाम याद आ जाएगा कि हाँ आवारा नाम का चैप्टर है और उसके writer कौन है, मिजाज लखनवी। उसके बाद से लेकिन जोश में आकर उसे आखिर में शिकस्त ही मिला। तो जोश से याद रखिएगा जोश मलिहाबादी writer ka naam है, लेखक का नाम है। और किस चैप्टर के ये writer है, तो देखिए चैप्टर का नाम याद रखना है शिकस्त से शिकस्त जिंदा का ख्वाब, शिकस्त से शिकस्त जिंदा का ख्वाब चैप्टर का नाम है और उसके writer जोश से जोश मलिहाबादी, ठीक है ना। और रोजगार का सौदा करने के लिए, तो रोजगार से चैप्टर का नाम याद आ जाएगा, चैप्टर का नाम है तज़हीक रोजगार, रोजगार से चैप्टर का नाम तज़हीक रोजगार। और उसके बाद से रोजगार का सौदा, सौदा से मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, यानी कि तज़हीक रोजगार नाम के चैप्टर के writer कौन हो गए, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा। आगे बढ़ते हैं, रोजगार का सौदा करने के लिए हिंदू मुसलमान का साथी बनकर लुधियाना के लिए निकल पड़ा। अब देखिए हिंदू मुसलमान से याद आ जाना चाहिए, चैप्टर का नाम क्या है, तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, तो इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। ये जो गीत है ना जिसका टाइटल दे दिया गया है तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, ये याद आ जाएगा कि हाँ हिंदू मुसलमान से याद आ जाएगा कि चैप्टर का नाम क्या है, तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, जो कि एक गीत है। और उसके बाद से साथी से याद रखिएगा, चैप्टर का नाम है साथी हाथ बढ़ाना। तो तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा और साथी से साथी हाथ बढ़ाना, ये जो दोनों चैप्टर है ना इसके writer एक ही हैं, कौन है, तो लुधियाना से याद रखिएगा साहिर लुधियानवी, यानी कि साहिर लुधियानवी जो है ना, यही writer है, लेखक है किस चैप्टर के, तो तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा और साथी से साथी हाथ बढ़ाना, ये दोनों चैप्टर के, इन दोनों गीत के जो writer है, शायर, वो है साहिर लुधियानवी। तो कितना आसानी से आप लोग याद कर सकते हैं। बस ये साढ़े तीन लाइन का कहानी था, ख़त्म। और इसमें टोटल उनतीस चैप्टर समाया हुआ है, छुपा हुआ है। जो जो मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, जिस जिस लफ्ज़ को समझिए कि वो चैप्टर और writer ka naam है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मात्र मात्र दो और साढ़े तीन लाइन का कहानी याद करके आप टोटल चालीस चैप्टर और उसके writer ka naam याद कर सकते हैं। अब आप लोगों को कैसा लगा ये trick कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, एकदम ज़बरदस्त लगा ना, कमेंट में लिख कर बताना है। और अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना है ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, स्क्रीनशॉट कर रख लेना चाहते हैं या फिर जेरॉक्स निकलवा लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोगों को हर एक पॉइंट समझ में आया होगा और आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया होगा। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।